नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र, Mishra Sanskrit Prabodh इस चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। हम लोग shishupal vadh को पढ़ रहे हैं। तो shishupal vadh के प्रथम सर्ग में हम लोगों ने 46 श्लोकों को पहले पढ़ लिया है। अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर हिरण्यकशिपु के माने शिशुपाल के पूर्व जन्म का वर्णन चल रहा है, तो उसमें पूर्व जन्म में वह हिरण्यकशिपु बना और उसकी पहले महिमा का, वीर्य का वर्णन नारद जी श्री कृष्ण जी से कर रहे थे। और अब बता रहे हैं कि ऐसे भयानक महाबली देवताओं के लिए भी पूज्य उस हिरण्यकशिपु को आपने मार डाला, वध कर दिया। तो उस हिरण्यकशिपु को आपने नृसिंह रूप धारण करके मारा, उसी नृसिंह रूप का आप वर्णन कर रहे हैं। तो इसमें कुछ शब्दों का वो प्रयोग करेंगे जिनका अर्थ मैं आपको पहले ही समझा देता हूँ। देखिए, नृसिंह यानी सिंह रूप है, तो सिंह का मतलब, अब सिंह के कुछ ये बाल होते हैं किनारे किनारे, ये जो कुछ बाल हैं ना सिंह के, <coughs> ये सिंह की क्या है बाल, ये जो हैं सिंह के, इनको कहते हैं सटा, इनको सटा कहते हैं। और चूंकि बहुत सारे हैं, यानी इनका एक समूह है, तो इन सटाओं की छटा, छटा कहते हैं समूह को। ये सटाओं की जो छटा है, और ये छटा जो है, इससे ये इतने विशाल थे भगवान, हाँ, जटाओं का जो समूह है, अब चूंकि ये नृसिंह भगवान का रूप जो है बहुत विशाल था, बहुत कई किलोमीटर ऊंचा था, तो भाई साहब इसलिए क्या हुआ कि ऊपर जितने बादल थे, मेघ थे, उन मेघों को इन्होंने अपने केशों के द्वारा, अपने जो गर्दन के केश हैं यानी कि सटाएं हैं यानी जटाएं हैं, उनकी छटा यानी समूह से मेघों को इन्होंने क्या कर दिया, फाड़ दिया, विदीर्ण कर दिया।
जटाओं के समूह जो विशाल थे।
ऐसी इन जटाओं को धारण किए हुए, सुशोभित होते हुए, और इन्होंने इनका जो तनु शरीर था वो सिंही तनु था। सिंही का मतलब है सिंह रूप का तनु, तो आप लोग देख पा रहे हैं कि सिंह रूप का तनु है। और अतनु तनु, अतनु का मतलब होता है जो तनु यानी अल्प, छोटा सा ना हो, न तनु माने स्वल्प, तो जो स्वल्प नहीं हो, जो अत्यंत विशाल हो, इस प्रकार के तनु को हे नृसिंह तुमने धारण किया। और तुम्हारे नाखून कैसे हैं, ये जरा इन नाखूनों को देख लीजिए इनके, ये जो नाखून हैं इनके भाई साहब, ये नाखून भी कैसे हैं, अत्यंत सुकोमल नाखून हैं, इतने सुकोमल नाखून हैं जैसे कोई फूल होता है ना, वो फूल अगर शरीर से स्पर्श कराया जाए तो शरीर को चोट नहीं पहुंचती, फूल ही मुड़ जाता है। ऐसे ही इनके नाखून भी अत्यंत सुकोमल थे, जो कि नए कांता के यानी स्त्री के स्तनों के संग से, स्पर्श से भी जो भंगुर हो जाते थे, यानी कि मुड़ जाते थे, कुटिल हो जाते थे, यानी कि लचीलापन आ जाता था जिनमें, नाखूनों में नाखून मुड़ जाते थे।
नाखूनों में, उन कोमल नाखूनों से
ऐसे कोमल नाखूनों से वज्र से भी कठोर उस हिरण्यकशिपु के वक्षस्थल को विदीर्ण करके और उसको आपने मार डाला।
वक्ष स्थल को
तो यहाँ पर इन्हीं कुछ बातों को बताएँगे। अब हम लोग श्लोक को देखते हैं। तो ये चीज़ आप देख सकते हैं इनके नाखून को और इनके अयाल। ये अयाल का मतलब होता है सिंह की गर्दन के बाल, उसी को हम सटा भी कहते हैं और छटा माने उसका समूह। और उसके द्वारा इन्होंने क्या कर दिया, इतने विशाल थे कि इन्होंने जब अपने बालों को झटका तो मेघ विदीर्ण हो गए, बादल छंट गए, सब दूर दूर भाग गए बादल।
हट गए, मेघ के बादल हट गए।
तो ये देखिए,
हम्म।
नारद मुनि नरसिंह के द्वारा हिरण्यकशिपु के वध का वर्णन करते हैं कि सटा छटा भिन्न घनेन बिभ्रता नृसिंह सैंघी मतनुम तनुम त्वया समुग्ध कांतास्तन संग भंगुरैर उरो विदारम प्रतिचस्करे नखैः। देखिए, हे नृसिंह संबोधन है, हे नृसिंह, सैंघीम माने सिंह की, अतनुम माने बहुत बड़ी, तनुम यानी शरीर को, तो या माने तुम्हारे द्वारा, बिभ्रता माने धारण करते हुए, और कैसे, सटा यानी कि गर्दन के बाल, छटा यानी कि समूह, तो गर्दन के बालों का जो समूह उसके द्वारा भिन्न यानी फाड़ दिया है, घन यानी मेघ को जिन्होंने, ऐसे आपने सह माने उस हिरण्यकशिपु राक्षस को नखई ही यानी अपने नाखूनों के द्वारा प्रति चस्करे यानी कि मार डाला। कैसे, उरो विदारम, उरो कहते हैं वक्षस्थल को, विदारम का मतलब होता है फाड़ते हुए, तो वक्षस्थल को फाड़ करके उसको प्रतिचस्करे यानी मार डाला। सह माने हिरण्यकशिपु कई कई नखों के द्वारा। और कैसे नखें जी, तो मुग्ध माने कि नई, जो कांता के स्तन हैं, माने मुग्ध माने नए नए, जो कांता के स्तन हैं, स्त्री के जो स्तन होते हैं उनके संग से यानी उनके छू जाने से भंगुर यानी कि जो लच जाते हैं, मुड़ जाते हैं, ऐसे लचीले यानी कि अत्यंत सुकोमल नाखूनों के द्वारा वज्र जैसे कठोर उसके उरु उरु माने वक्षस्थल को विदारम यानी फाड़ करके नखों के द्वारा और सह यानी कि हिरण्यकशिपु प्रतिचस्कर यानी मार डाला गया। यही बता रहे हैं कि हे नृसिंह, अतनुम संघीम तनुम, अतनुम का मतलब होता है जो तनु माने स्वल्प और अतनुम माने विशाल, संघी यानी सिंह की तनु यानी शरीर को बिभ्रता माने धारण करने वाले, सटा छटा भिन्न घने, सटा माने सटा का मतलब होता है अयाल, गर्दन के केश, और छटा का मतलब होता है समूह, और भिन्न मतलब होता है विदीर्ण, और घन यानी मेघ। तो मेघों को विदीर्ण कर दिया है, जिसके द्वारा कर दिया गया है, ऐसे आप के द्वारा तो या मने आप के द्वारा, वह, सह मने वह, कहा हिरण्यकशिपुः। मुग्ध कांता के स्तनों के संसर्ग से वक्र नखों कोमल नखों, माने मुग्ध का मतलब है नए नए, जो कांता के स्तन हैं उनके संसर्ग से भी जो वक्र हो जाते हैं, टेढ़े हो जाते हैं, इतने सुकोमल हैं भाई साहब, फूल जैसे नखों, कोमल नखों से उसके वक्षस्थल को फाड़ करके उसको मार डाला गया। तो यहाँ पर जो है अत्यंत कठोर हृदय को जब आप अपने नाखूनों से विदीर्ण कर सकते हैं तो ऐसे आपके लिए क्या दुर्लभ है। इस प्रकार के आप हैं तो आप शिशुपाल को आराम से मार सकते हैं। चलिए अब बता रहे हैं कि हिरण्यकशिपु ही द्वितीय जन्म में रावण हुआ, ये बता रहे हैं। उसके जन्मांतर को बता रहे हैं कि सह माने हिरण्यकशिपु रावणो रावण बभूव माने हुआ। तो विनोदमिच्छन्नथ दर्प जन्मनो रणेन कंड्वास्त्रिदशैः समं पुनः स रावणो नाम निकामभीषणं बभूव रक्षः क्षतरक्षणं दिवः। सह माने वह, रावण हाँ रावण नाम मतलब इस नाम से प्रसिद्ध, बभूव माने हुआ, रक्षा का मतलब है राक्षस हुआ, और निकाम भीषणम का मतलब होता है भाई साहब निकाम माने बहुत ज्यादा, भीषण माने भयंकर,
बहुत ही भयंकर हुआ। दशानन।
और दिवह मतलब होता है द्युलोक यानी स्वर्गलोक का, छत रक्षणम, छत माने नाश कर दिया है, रक्षण माने रक्षा, माने रक्षा के उपायों को जिसने छत कर दिया है, इस प्रकार का वह रावण नाम का एक अत्यंत भयंकर रक्षा भी निकाम भीषणम रक्षा माने रावण राक्षस हुआ, बभूव माने हुआ।
दशानन।
क्यों हुआ भैया? तो कहते हैं इच्छन माने इच्छा करता हुआ, अथ माने इसके बाद, किसके बाद? हिरण्यकशिपु के मरने के।
बाद।
और विनोदम इच्छन, विनोद मतलब होता है हटाना, हटाने की इच्छा करता हुआ। किसको हटाना है जी? तो कंडवाह, कंडू कहते हैं खुजली को, खुजली को हटाने की इच्छा करता हुआ।
हम्म।
कहते हैं खुजली कहाँ से पैदा हो गई? दर्प जन्मना, दर्प से है जन्म जिसका, दर्प से है उत्पत्ति, ऐसी खुजली पैदा हुई भाई साहब उसको।
ज़िंदगी।
दर्प यानी घमंड, अहंकार, तो उसकी जो बलवत्ता का उसको अहंकार था, उस अहंकार से फिर से उसको खुजली पैदा हो गई। ऐसी कंडुआ माने खुजली को विनोदम माने हटाने की इच्छा माने इच्छा करता हुआ, अथ माने तदनंतर रणेन माने रण के द्वारा, रण के द्वारा खुजली हटाने की इच्छा करता हुआ। रणेन कंडवाह, किसके साथ जी रण करना है उसको पुनः मैंने फिर से त्रिदशई ही समम। त्रिदश का अर्थ हम बता चुके हैं, तीन ही दशाएँ होती हैं जिसकी बाल्य, कौमार और यौवन, अथवा जन्म, सत्ता और वृद्धि, नाश जिनका नहीं होता, जरा जिनकी नहीं होती, बुढ़ापा जिनको नहीं आता, उनको कहते हैं त्रिदश, यानी कि देवता। तो त्रिदशई ही समम।
देवगण ही
समम का मतलब होता है साकम, सार्धम, समम, ये सब शब्दों का अर्थ होता है साथ। और इनके साथ में सहयुक्त या प्रधाने से आती है तृतीया।
तृतीय
तो वह रावण त्रिदशई ही समम, यानी कि देवताओं के साथ में पुनः फिर से रण के द्वारा कंडू को, जो दर्प से जन्मना कंडुआ विनोदम इच्छन, दर्प से उत्पन्न कंडू को हटाने की इच्छा करता हुआ वह रावण नाम का अत्यंत भीषण राक्षस उत्पन्न हुआ। अथ माने तदनंतर, सह माने वह पुनः फिर से त्रिदशई ही समम माने त्रिदशई ही समम यानी देवताओं के साथ। अथ माने इसके बाद, सह माने वह हिरण्यकशिपु, पुनः माने फिर से त्रिदशई ही समम यानी देवों के साथ युद्ध से, रणेन माने युद्ध से, दर्प जन्मना यानी दर्प से जन्य खुजलाहट, घमंड से उत्पन्न खुजलाहट, घमंड है से उत्पन्न होती है जो, ऐसी कंडुआ माने खुजलाहट का विनोदम इच्छन माने विनाश करने की इच्छा करता, खुजलाहट हटाने की इच्छा करता हुआ दिवह क्षतरक्षणम माने स्वर्ग के रक्षण को, रक्षण के उपायों को नष्ट करने वाला क्षत रक्षण है जिसके द्वारा। निकाम भीषणम अत्यंत भयानक रावण रावण नाम नाम का रक्षा राक्षस बभूव हुआ। बात समझ में आ गई कि नहीं? तो इसके साथ ही हमने इसको देखा, तो इसमें हमको कुछ शब्दों को समझ लेना है। सह माने रावण, प्रश्न पूछा जा सकता है सह इससे किसका संकेत है? रावण का है।
रावण का है।
और कुछ पंक्ति ध्यान रखनी है, जैसे ऐसा भी आ सकता है बभूव रक्ष क्षतरक्षणम डेड डेड डैश, और नीचे चार ऑप्शन दे देंगे तो उसमें लगा देना है दिवाह, ये सही हो जाएगा। तो इस इस प्रकार से शब्दार्थ हमको पता होना चाहिए, और थोड़ा सा इतना स्मरण में हो कि मतलब जब अर्थ हमको पता रहेगा कम से कम, तो वहाँ पर सब हम किसी रिक्त स्थान की पूर्ति भी कर सकते हैं। ठीक है, तो इसके साथ ही अगले वीडियो में नए श्लोकों के साथ हम आपसे मिलेंगे। और इसके साथ ही ये ध्यान दीजिए कि अगले 18 श्लोकों में रावण की ही महिमा का वर्णन चलेगा। रावण की ही महिमा का वर्णन अगले 18 श्लोकों में चलेगा और फिर उसके बाद सर्ग समाप्ति की ओर पहुंच जाएगा। तब तक के लिए नमस्कार।